Hello everyone, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद और खुशहाल होंगे। और कल वीडियो नहीं आया because बहुत सारा मेरा काम इकट्ठा हो गया था डीप क्लीनिंग वाला, तो वो सब मैंने किया। इसके चक्कर में मुझे टाइम नहीं मिला व्लॉग एडिट करने का। और ये जो वीडियो है ये शुरू कर रही हूँ मैं सुबह से। आज के वीडियो में मैं आपको breakfast, lunch and dinner idea देने वाली हूँ, ऑल्सो tea time snack. तो मैं यहाँ पे तैयारी कर रही हूँ आलू के पराठे की, पर ये आलू के पराठे थोड़े से अलग हैं। फ़िलहाल मैं प्याज, हरी मिर्चें और धनिया चॉप कर रही हूँ। कभी-कभी क्या होता है, आलू उबालते वक्त थोड़ी बहुत गलती हो जाती है और इससे आलू एकदम ही सॉफ्ट हो जाते हैं, तो ऐसे आलू को स्टफ़ करना बहुत मुश्किल हो जाता है। सेम ये मेरे साथ हुआ। तो मैं चाह तो रही थी आलू के पराठे बनाना, बट मेरे आलूओं ने पानी पी लिया था, इस चक्कर में वो काफ़ी सॉफ्ट हो गए थे। तो मैंने सोचा ये एक डिफरेंट स्टाइल रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ and it would be beneficial for all those जिनसे आलू के पराठे ठीक से नहीं बनते हैं, स्टफ़ नहीं होते, फट जाते हैं। तो आप एक बोल में, मिक्सिंग बोल में मैंने यहाँ पे कटे हुए प्याज, हरी मिर्ची और धनिया डाल दिया है और उसके बाद उबले हुए आलू मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। मैं आलू को हाथ से ही मैश कर रही हूँ, आप चाहें तो इन्हें मैशर से मैश कर लें या कद्दूकस कर लें, one and the same thing. इसके बाद मैंने डाला इसमें थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर, थोड़े चिली फ्लेक्स, बहुत अच्छा मज़ा देते हैं इस पराठे में। थोड़ा सा ये आमचूर का पाउडर मैंने ऐड किया है, थोड़ा सा हींग और इसके बाद थोड़ा सा गरम मसाला। एंड then direct इसी में मैं आटा छान कर गूंद लूँगी। और ये थेपला स्टाइल पराठे बनते हैं। इसका स्वाद बिल्कुल आलू के पराठे जैसा तो नहीं है because दो डिफरेंट रेसिपीज़ हैं ये, तो थोड़ा सा तो डिफरेंस रहेगा ही, बट बहुत ज़्यादा क्लोज़ बनते हैं। एंड अगेन जैसा मैं आपको बता रही थी, कभी आपके आलू अगर उबलते हुए पानी पी लेते हैं या आप बिगिनर हैं किचन में कि आलू के पराठे आपके फटते हैं, तो आप ये रेसिपी ट्राई करना। ये बहुत ज़्यादा आसान है और आलू के पराठे के कंपैरिजन में ईजी तो है ही, जल्दी भी बन जाती है। जितना आपको आटा लगेगा, घर के फैमिली मेम्बर्स के हिसाब से ही लिया जाता है ना हर चीज़, तो आलू और आटा का उतना रेशो जितना आपको चाहिए, जितना क्वांटिटी चाहिए, लेकर पहले अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए आटे को आलू के साथ। और एक बार आपको आइडिया लग जाए कि ये कैसा बन रहा है ना, तो बिल्कुल ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल डाल कर इसका आटा लगाएं। बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं जाएगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और नमक वगैरह इसमें अच्छी तरह डालना होगा। और इसके बाद आटा तैयार कर लीजिए। आप ये देख सकते हैं फटाफट इसका आटा बन जाता है और इसको रेस्ट कराने की ऐसा ज़रूरत नहीं है। अम, सिर्फ जितना टाइम लगता है, जैसे मैं अभी प्लेटफॉर्म क्लीन कर रही हूँ, ऑयल निकालूंगी, तवा निकालूंगी, you know rolling pin और चकला वगैरह निकालूंगी, बस इतनी देर। एज सच रेस्ट पे इसे मत रखिएगा।
और इसके बाद पराठा बनाने की तैयारी शुरू करेंगे। तो पराठा बनाने के लिए जैसे पराठे बनाते हैं वैसे ही, क्योंकि ये तो स्टफ्ड पराठे नहीं हैं तो नॉर्मल जैसा पराठा बनता है वैसे आप पराठे बनाइएगा। सूखे आटे में हाथ को थोड़ा डस्ट कर लें क्योंकि इसमें आलू है, ये थोड़ा सा चिपक सकता है। और इसके बाद थोड़ा सा ज़्यादा आपको आटा लेना होगा रोटी के कंपैरिजन में। रोटी जितना कम आटे से पराठे बहुत ही छोटे बनेंगे। बाकी क्या साइज़ और थिकनेस रखनी है ये आपकी अपनी चॉइस भी है। तो थोड़ा सा आटा लें, इस तरह से एक बॉल बनाएं, इसको फिर सूखे आटे में डस्ट करके रोल कर लीजिए। क्योंकि इसमें हमने कच्चे प्याज, धनिया और हरी मिर्ची डाली है तो ये बिल्कुल ही अच्छे कॉर्नर वाले राउंड राउंड पराठे तो नहीं बनेंगे। अगर आप ये चीज़ें नहीं डालते हैं और आलू को भी एकदम ही मैश करके डालते हैं तो ये पराठे एकदम रोटी जैसे स्मूथ और राउंड बन जाएंगे और देखकर किसी को आइडिया भी नहीं लगेगा कि ये सादा पराठा नहीं है, इसमें आलू भी छुपाया हुआ है। बट then थोड़े से कॉन्डिमेंट्स यानी कि ये हरी मिर्ची, धनिया वगैरह डालने से ना स्वाद बढ़ता ही है, तो शेप की क्या ज़रूरत है when you are getting better taste, इसलिए मैंने तो डाला है। आप चाहें तो ओमिट कर सकते हैं। अच्छी तरह से रोल कर लीजिए। एंड येस, ये पराठे अच्छे पतले बनते हैं, जितना पतला आपको चाहिए बन जाएंगे। और बस घी, बटर या ऑयल में से कुछ भी एक लगाकर आप पराठों को सीख ली, सेक लीजिए दोनों तरफ से अच्छा लाल होने तक। मैं यहाँ ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि आलू के पराठे ऑयल में अच्छे लगते हैं, घी में भी बहुत अच्छे लगते हैं, पर जब आप उसे गर्मा गर्म खा रहे हों तो यहाँ पे तो गर्मा गर्म नहीं खा रहे हैं, हम सब साथ ही खाएंगे, इसलिए मैं इसे ऑयल में बना रही हूँ। बाकी सबकी अपनी चॉइस है, कुछ लोगों को पराठे बटर में सेके हुए ज़्यादा पसंद आते हैं। तो दोनों तरफ से अच्छी तरह से सेक लीजिए घुमा घुमा के, और बहुत यमी ये पराठे बनते हैं। बहुत सॉफ्ट होते हैं बट क्रिस्पी भी हो जाते हैं। Do give them a try, you would love it. और breakfast के लिए ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। आजकल बच्चे लोग स्कूल नहीं जाते हैं, वरना स्कूल में भी आप ये पराठा उन्हें दे सकते हो। ये अनलाइक अदर पराठा सूखा नहीं होता है, बहुत देर तक टिफ़िन में भी सॉफ्ट बना रहता है और बच्चों को ये पराठा बहुत पसंद आता है। वैसे आलू की तो हर चीज़ बच्चों को अच्छी लगती है। आलू का स्टफ्ड पराठा भी मेरे बच्चे बहुत प्यार से खाते हैं। But this paratha also taste yum, do give it a try, you would love it. क्योंकि पराठा मैंने दही के साथ सर्व किया है इसलिए चाय नहीं बनाया था, चाय पराठा हो जाने के बाद बनाया था।
और दोपहर में बनाया है ये मैंने मटर का chaat. इसका रेसिपी मैं कई बार आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, इसलिए इन डेप्थ रेसिपी नहीं दे रही हूँ। बस मैं मोटा मोटा आपको ओवरव्यू दे देती हूँ in case you are watching my video for the first time. ये जो मटर है, सफ़ेद मटर, इसको छः से आठ घंटे सोक करने के बाद नमक डालकर उबाल लीजिए पीने वाले पानी में, क्योंकि ये बहुत सारा पानी अब्जॉर्ब करेगी। और फिर इसका पानी आपको फेंकना नहीं है, कोशिश कीजिएगा कि इतना ही पानी लें कि फेंकना ना पड़े। और इसके बाद आप इसमें एक नींबू का रस डाला है मैंने इतनी क्वांटिटी के लिए, थोड़ा सा इमली का चटनी, कटा हुआ प्याज, धनिया, टमाटर और हरी मिर्चें, एंड then स्वाद के हिसाब से लाल मिर्चें, नमक जितना मैंने इसमें डाला था उतना इनफ था, इसलिए मैंने ऊपर से नमक नहीं डाला है। आप ऊपर से नमक यानी कि काला नमक डाल सकते हैं। ये बहुत अच्छा बनता है। मेरे घर में आप समझिए हफ्ते के सात दिन में से लगभग चार दिन, तीन चार दिन ये बन जाता है। वाई? क्योंकि एक तो ऑयल फ्री है, हैसल फ्री कुकिंग है, बस आपको मटर उबालना है, बाकी चीज़ें काट के मिला देनी है। और इसके स्वाद का तो मैं आपको क्या बोलूँ, it is just so yummy. तो इससे अच्छा और क्या मील हो सकता है। फटाफट बन जाता है, किचन में घंटों खड़े रहने की ज़रूरत नहीं है, ऑयल की ज़रूरत नहीं है, एज सच कुकिंग की ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैं इसे बहुत फ्रीक्वेंटली बनाती हूँ। एंड येस, मैं वाइट मटर को बाकी सीरियल से रिप्लेस भी करती रहती हूँ।
एसी का साउंड आ रहा है बट मैं आपको वेदर दिखाना चाहती हूँ। It's so good, लगता है बारिश होगी। थोड़ी घड़घड़ घड़घड़ आवाज़ भी आ रही है।
बारिश देखकर या बारिश होने वाला है ऐसा मौसम देखकर ऑटोमेटिकली अंदर से आवाज़ आती है, पकौड़े बनाने चाहिए। बट आज बिल्कुल पकौड़े नहीं बनाऊंगी मैं, सुबह से अच्छा हैवी चल रहा है, पकौड़े बहुत हैवी हो जाएंगे। मैं एक अच्छी सी dinner recipe आपको देना चाह रही थी, अगर मैं पकौड़े बनाऊंगी रेसिपी नहीं बना पाऊंगी और ना ही आपके साथ शेयर कर पाऊंगी।
होगी।
और ये देखिए, देखते ही देखते बारिश भी शुरू हो गई, बहुत ही अच्छा लग रहा था मौसम। एंड येस, uh, मैंने अभी लेटली कुछ क्लासेस शुरू की हैं, शाम में मेरी क्लास होती है और डिग्री नहीं कर रही हूँ मैं, it's just short term online course. तो आजकल ये है और ये शॉर्ट टर्म है, तो मैं आपको इसके बारे में बता दूँगी बाद में। बट बस मैं आपको सिर्फ बताना चाहती थी कि आजकल मैंने क्लासेस भी शुरू कर दी हैं, तो शाम में बहुत सारा काम मेरे लिए हो जाता है। घर का किचन का काम तो रहता ही है, बट क्लासेस भी हैं, तो उसके लिए भी मुझे एक डेढ़ घंटा देना पड़ता है। इसलिए मेरी जो आजकल की शामें हैं वो बहुत ही ज़्यादा बिज़ी हो गई हैं। बट ख़ुद पे काम करने की कभी कोई उम्र नहीं होती। आप कुछ नया सीखना चाहते हैं, लर्न करना चाहते हैं, बीट स्किल और you want to acquire some degree और व्हाट, आप कभी भी शुरू कर सकते हैं। और आजकल तो it is very easy when everything is online. तो मैं ये एक शॉर्ट टर्म ऑनलाइन कोर्स कर रही हूँ।
और क्लासेस से फ्री होने के बाद चाय याद आती है। मैं वापस किचन में आ गई हूँ और मैं परसों की ये वीडियो में आपको कह रही थी घी बनाना है, बट मैं नहीं बना पाई थी, बहुत काम था मेरे पास। तो घी मैंने आज बनने रखा है और मैं चाय वाय बनाऊँगी तो इसके साथ स्नैकिंग भी। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे जो मखाने हैं ना ये भून लिए हैं। बेसिकली मैं जो रेसिपी बनाने वाली हूँ उसके लिए भी मुझे मखाने चाहिए थे, तो I thought कि एक ही बार में सारा काम कर देती हूँ। मैंने पूरा पैकेट एक ही बार में भून लिया है। इसमें से थोड़े जो रेसिपी में चाहिए वो मैं रख लूँगी, बाकी अभी चाय के साथ खा लिए जाएंगे। और मखाना आप ना घर में ज़रूर रखा कीजिए, ये high in calcium and iron होते हैं। फीमेल हेल्थ, फीमेल बॉडी के लिए तो ये बहुत अच्छे हैं ही, बढ़ते बच्चों के लिए भी बहुत अच्छे हैं। और इसको बनाना देखिए कितना आसान है, थोड़े से घी में बस आपको इसे रोस्ट करना है और ये रेडी भी हो गया। आप इसे बहुत सारी क्विजीन्स में भी इस्तेमाल कर सकते हो, बट एज सच मंचिंग के लिए ये one of the healthiest option है एंड क्विक तो है ही। तो मंचिंग वंचिंग हो गई। इसके बाद मैं dinner का रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये रेसिपी बहुत अच्छा है, आप ज़रूर बनाना। मैंने यहाँ पे लिए हैं थोड़े से बादाम और तरबूज का बीज। इसे मैंने दोपहर से ही सोकिंग पे रख दिया था क्योंकि मुझे इसे एकदम सॉफ्ट करना है, एकदम ही गला देना है। इसका पाउडर वैसा वाला नहीं चाहिए, ड्राई वाला, एकदम पेस्ट मुझे बनाना है, बिल्कुल स्मूथ एंड मिल्की। इसलिए इसे मैंने एक दो घंटे सोकिंग पे रख दिया। इसके बाद जो बादाम के छिलके थे वो हटा दिया है मैंने एंड थोड़ा पानी डालकर इसका पेस्ट बना लिया है। Look at this, paste should be एकदम क्रीमी। और ये एक स्टेप हो गया। नेक्स्ट स्टेप के लिए मुझे चाहिए टमाटो का प्योरे। तो मैं यहाँ पे चार टमाटर को प्योरे कर लूँगी और मैं बना रही हूँ कॉर्न की सब्ज़ी, कॉर्न मसाला। और ये बहुत अच्छा सीज़न है जब अच्छे कॉर्न मिल रहे हैं आपको और मेक मोस्ट ऑफ it, इसलिए मैं कॉर्न का ये सब्ज़ी आपको दे रही हूँ। एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बनता है, मैं कहूँगी उससे भी बेहतर बनता है, आप ट्राई करना। और ये मैं जिंजर और गार्लिक के बिना बना रही हूँ, आप चाहें तो जिंजर और गार्लिक यहीं जो टमाटर आपने पीसे हैं ना इसके साथ पीस लीजिएगा। तो सब तैयारी मेरी हो चुकी है और मैंने कढ़ाई लिया है, इसमें थोड़ा सा ऑयल लेकर एक छोटा प्याज मैंने चॉप किया था, छोटा भी नहीं है, मीडियम साइज़ प्याज है, इसको मैं थोड़ा भून लूँगी। और जो कॉर्न का सब्ज़ी है इसमें आपकी मर्ज़ी है, आप बहुत ज़्यादा प्याज भी डाल सकते हो। मैं थोड़ा सा मॉडरेट डालती हूँ, बहुत ज़्यादा प्याज इसमें अच्छी नहीं लगती क्योंकि कॉर्न का अपना स्वाद बहुत हल्का होता है और मैं नहीं चाहती कि वो दब जाए। ये एक माइल्ड सब्ज़ी होती है और मैं इसे थोड़ा माइल्डर वर्जन में ही बना रही हूँ। आप चाहें तो इसको फिर थोड़ा ज़्यादा प्याज, लहसुन भी और अदरक भी डालकर थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। प्याज भुन जाने के बाद मैंने यहाँ डाला टमाटो का प्योरी और उसे थोड़ा भूनने के बाद, और ये देखिए यहाँ मेरा फिर से एक क्लिप मिस हो गया। मैंने स्क्रीन पे आप लोगों के लिए मसाले रखे हैं कि क्या-क्या मसाले मैंने यहाँ मिलाए थे। वो मेरा एक रिकॉर्डिंग मिस हो जाने की वजह से मुझे बहुत दुख होता है जब मैं इस तरह देखती हूँ कि मेरा फ़ाइल करप्ट हो गया है।
खैर, मैंने प्याज भूनने के बाद टमाटर का प्योरी डालकर भूना और जो मसाले स्क्रीन पे लिखे थे वो सभी मसाले अंदाजे से डाल दिया है। और इसके बाद वो जो पेस्ट बनाया था मगज के बीज और आमंड्स का, वो डाला है और इसके बाद एक चम्मच ये घर का मलाई डाला है। सारी चीज़ों को मिला लीजिए। ये जैसा मैं बता रही थी एक माइल्ड सब्ज़ी है, इसमें मसाले तीखापन बहुत नहीं होता, सारी माइल्डर चीज़ें डाली जाती हैं सो that एक रिचनेस और स्वीटनेस मिले। इसलिए मैंने इसमें जो मगज के बीज होते हैं यानी तरबूज के बीज और बादाम का पेस्ट डाला है। आपके पास अगर नहीं है तो आप काजू का पेस्ट भी डाल सकते हैं। मलाई भी इसलिए डाला है सो that ये थोड़ा सा सटल हो। और इसके बाद इसमें वही जो मेरा मिक्सी था जिसमें मैंने पीसा था ना बादाम को, थोड़ा पानी डालकर उसी में से सारा कंटेंट निकाल लिया है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा ग्रेवी के हिसाब से कंसिस्टेंसी रख रही हूँ। एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगी, हाँ मैंने यहाँ स्वाद के हिसाब से नमक डाला है। नमक मैंने पहले भी डाला था प्योरी में, जो क्लिप मिस हो गई। तो मैं आपको बताना चाहूँगी ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा रनी नहीं बनती है, रेस्टोरेंट स्टाइल है तो वैसा ही लुक और टेक्सचर भी आना चाहिए। ग्रेवी में मैंने डाला है मखाना। मखाना भी आप देखिए बहुत मोटे मोटे लग रहे हैं क्योंकि ये कच्चे हैं। ये थोड़ी देर में ग्रेवी अब्जॉर्ब करेंगे और पकेंगे तो इसका साइज़ बहुत कम हो जाएगा। मैंने यहाँ फ्रोज़न मटर ली है, आप चाहें तो फ्रेश मटर भी डाल सकते हैं, वो भी कच्चा भी डालने से चलेगा, चाहे तो उबाल के डाल लीजिए, पर दो चार मिनट में वैसे भी कॉर्न पक जाती है। मैंने इसमें कॉर्न ऐड कर दिया, इसे थोड़ी देर पकाना है। जैसा कि मैं कह रही थी ये जो मखाना है ये साइज़ में कम हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं मखाना का साइज़ कितना कम हो गया है। एज सच आप नहीं देखने की कोशिश करें तो आपको दिखेगा भी नहीं कि मखाने कहाँ हैं। ग्रेवी में अच्छे से घुल रहे हैं, यानी कि ये अच्छी तरह पक चुके हैं। दिस इज़ हाई टाइम कि इसमें हम बाकी चीज़ें डालें। मैं यहाँ डाल रही हूँ पनीर। आप पनीर को या तो बिल्कुल जैसे आप नोटिस कीजिए इसमें जो कॉर्न है मखाना है लगभग एक साइज़ है, तो उसी साइज़ का काट कर पनीर डाल दीजिए, वो भी बहुत अच्छा वेरिएशन है। अदरवाइज़ इस तरह से ग्रेट करके डालें, एकदम रेस्टोरेंट वाला लगेगा आपका सब्ज़ी, देखकर कोई कहेगा ही नहीं कि ये रेस्टोरेंट से नहीं मंगाया है। और पनीर कितना लेना है ये आपकी अपनी चॉइस है। आपको सिर्फ you know सब्ज़ी का कंटेंट के हिसाब से पनीर डालना है तो आप कम डाल सकते हैं। आपको पनीर पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा ज़्यादा ही लिया है। एंड लुक एट दिस सब्ज़ी, ये इतनी टेम्पटिंग दिख रही है, उससे भी कहीं ज़्यादा अच्छी इसकी खुशबू थी और उससे भी कहीं ज़्यादा अच्छा इसका स्वाद था। पनीर डालने के बाद एक से डेढ़ मिनट और ज़्यादा नहीं पकाना है इसे, क्योंकि ऑलरेडी इसमें सब कुछ पका हुआ है। मैंने इसको एक मिनट पकाया है लिटरली, और इसके बाद ढक्कन हटाकर मैं इसमें डाल रही हूँ हरा धनिया। और वैसे तो इसे अभी पकाने की ज़रूरत नहीं है, बट I am waiting एक कोरमा लेयर आए। एंड लुक एट दिस, अभी वो कोरमा की लेयर इसमें दिख रही है। बस वी आर डन. अभी मैं गैस बंद कर दूँगी एंड ये बहुत ही टेस्टी सा आपका CORN MASALA तैयार है।
कॉर्न एक ऐसी सब्ज़ी है जिसके साथ आप जो दूसरी चीज़ें आपको पसंद है ना, उनको अच्छे से मिक्स एंड मैच कर सकते हैं। It gives you that scope and option. मैंने यहाँ पे मखाना और पनीर लिया है। आप चाहें तो इसमें शिमला मिर्ची या कैरेट्स, मतलब जो और दूसरी सब्ज़ी आपको पसंद आती हो ना, वो आप इसमें हंड्रेड परसेंट मिला सकते हैं। It gives you that liberty. और मेरी एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। इसका अरोमा, इसका टेस्ट और इसका लुक बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल सब्ज़ी से कम नहीं है। आप ये बनाइएगा ना तो पीपल विल बी सरप्राइज्ड कि इतना यमी सब्ज़ी एकदम नया आपने बनाया है। They would love it. और मैं इसके साथ राइस कर रही हूँ, जीरा राइस माय वे। आप चाहें तो रोटी पराठा कर सकते हैं। जीरा राइस बेसिकली बॉइल्ड राइस को बाद में जीरा का छौंका देकर बनाया जाता है रेस्टोरेंट्स में, लेकिन मैं इस तरह से बनाती हूँ और इस तरह से ये थोड़ा लाइट लगता है, टेस्टी तो बनता ही है, but as as I was saying ना, जैसे रेस्टोरेंट्स में बनाते हैं तो उसमें थोड़ा खड़ा खड़ा जीरा और ऑयल आपको फील होता है, oil butter whatever they use. But इस तरह से वन पॉट के हिसाब से जब आप बनाते हैं तो आपका जो बासमती राइस है ना, उसकी लाइटनेस मेंटेन रहती है, ज़्यादा आपको ऑयली और हैवी नहीं फील होता। And I want light rice. आप चाहें तो बॉयल्ड राइस का इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे तो रेस्टोरेंट स्टाइल जीरा राइस बना सकते हैं। मेरा राइस तैयार हो गया है। And in case you are interested to know कि ये कौन सा राइस है, आई यूज़ इंडिया गेट का ब्लू पैकेट राइस। ये सब्ज़ी देखने में बहुत एग्जॉटिक और हैवी लग रही है, बट ट्रस्ट मी ये उतनी हैवी होती नहीं है। इसमें बहुत ज़्यादा कुछ हमने मसाले और ग्रेवी एनहांसर्स नहीं डाले हैं, लाइक प्याज, अदरक, लहसुन वगैरह। तो सिर्फ देखने में ये ऐसी रिच लग रही है, खाने में ये क्वाइट लाइट है। Trust me, do make this, you would love it. और ये है मेरा आज का सिंपल सा dinner थाली एंड ये बच्चों ने तो बहुत ही ज़्यादा पसंद किया। बच्चों को वैसे भी कॉर्न की चीज़ें बहुत ज़्यादा ही पसंद आती हैं। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई है और वीडियो में दिखाए गए recipes and you know ideas आपको अच्छे लगे हैं। आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप एक लाइक they सकते हैं, इन रेसिपीज़ को ट्राई कर सकते हैं। आपकी राय मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। मैं थोड़ा बिज़ी ज़रूर हूँ, रिप्लाई नहीं कर पाती, पर पढ़ती ज़रूर हूँ आप सबके कमेंट्स। मैं जल्दी मिलूँगी आपसे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी रखें अपना ढेर सारा ख्याल। Take care, bye bye.